हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Shri Shrddha टेस्ट गार्डनिंग में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे तुलसी जी की सेवा कैसे करें कि तुलसी जी हमको छोटे पॉट में भी लहलहाती हुई और मिले, बहुत अच्छी ग्रोथ रहे, ढेर सारी स्वस्थ पत्तियां रहें। दोस्तों, अब विंटर का सीज़न आने वाला है तो विंटर का केयर अलग ही हो जाएगा, क्योंकि शरद ऋतु में अक्सर पत्तियां झड़ने लगती हैं ज़्यादा ठंड की वजह से, या कि फिर पत्तियां रोगग्रस्त हो जाती हैं, काले काले ऐसे कीट से हो जाते हैं, धब्बे लग जाते हैं, जो कि हम भगवान जी को कैसे चढ़ाएं ये सोचना पड़ता है। और ग्रोथ तो वैसे ठंड में रुक जाती है हर पौधे की, पर इतनी ज़्यादा ना रुके तो हम उसके लिए खाद क्या दें कि कंटिन्यू ग्रोथ होती रही, मतलब बिल्कुल रुके ना, स्लो तो हो जाती है जब अत्यधिक दिसंबर जनवरी का महीना होता है, तो हमारी पत्तियां भी ना झड़ें, ग्रोथ भी होते रहे और काले कीट वगैरह ना लगे, तो स्वस्थ पत्तियां हमको मिलें तो और छोटे पॉट में भी अच्छी ग्रोथ रहे। तो दो, दो दोस्तों, ये अभी की हमारी तुलसी जी लगी हुई हैं। अभी ये हमने छोटे पॉट में लगाया है, ये अभी बहुत ही छोटी थी, अपने आप से इनके बीज जैसे हम लोग सूर्य भगवान नहलाते हैं, कुछ भी पूजा करते हैं, तो इनकी मंजरी कहीं मिट्टी में झड़ी होगी और हम पौधे दूसरे पौधे में वो वहाँ की मिट्टी झाड़ू लगा के डाल दिए, तो वहाँ कई सारी उगाई थी, तो मैंने जगह जगह लगा दी और उगती रहती है, अभी बहुत सारी उगी हैं। तो फ्रेंड्स, कुछ तुलसी जी हमारी ये लगी हैं, कुछ नहीं बहुत सारी। ये केला के पेड़ में लगी है, ये देखिए इधर, ये इधर लगी है, इधर आंवला का पेड़ में लगी है, कार्तिक में नहलाते हैं। ये तीन साल की तुलसी जी हो गई, बस ये लकड़ी जैसे हो गई। इनकी लकड़ी जब हम पुरानी हो जाती हैं तोड़ दें, दीपक में ज़रूर रुई की बाती लपेट कर घी की दीपक जलाएं कार्तिक में, बहुत ही अच्छा होता है, शुभ माना जाता है। वैसे भी हम बारह महीने जला सकते हैं भगवान के सामने। और इसमें भी ये भी चौथा साल चल गया, तीन साल पुरानी हो गई, बरसात से ये चौथा है, अगले बरसात से चार साल हो जाएंगे। ये तो इनकी हमने तोड़ दी है, तो देखिए अभी ये ग्रोथ में है और खाद हमने दिया था, चलिए खाद बताएंगे हम क्या दिए थे। और ये तुलसी जी छोटे से छोटे पॉट में ये बिल्कुल लगी हुई हैं, आप देखते हैं हम बंच में तुलसी जी रखे हैं, बरसात में थोड़ा दूर दूर कर दिए थे। तो ठंड से कैसे बचाएं, हम इसी तरह बंच में रख देंगे तो एक दूसरे का तुलसी जी का सपोर्ट मिलता रहता है। ये देखिए बिल्कुल लगी हैं, ये सब पुरानी तुलसी हैं, कोई एक साल, कोई दो साल, कोई तीन साल। ये देखिए आप लकड़ी से जो है तुलसी जी की उससे लगा सकते हैं, पौधे से लकड़ी लकड़ी जैसे हो जाता है। और इधर ये तुलसी जी हमारी रखी हैं, बहुत सारी तुलसी जी रखते हैं, क्योंकि तुलसी जितना भी रखें उतना ही शुभ माना जाता है। दूसरा दोस्तों, तुलसी एक मेडिसिनल प्लांट है, तुलसी का पौधा, जो कि आप जानते हैं इनकी चाय सर्दी खांसी बुखार में इनकी पत्तियां चाय में उबाल कर पिएं, काली चाय में बहुत ही फ़ायदेमंद है, अदरक के साथ काढ़ा बनाकर पिएं। और भी कई बीमारियों में तुलसी के बीज, तुलसी के पत्ते बहुत ही काम देते हैं। दूसरा ये मंजरी हम पूजा में चढ़ाते हैं, बीज का हमने उपयोग नहीं करा, लेकिन तुलसी के पत्तियों का हम उपयोग करते हैं।
इसलिए हमने ढेर सारी तुलसी जी लगाई हैं कि बहुत शुभ होता है। दूसरा, हमको इनकी पत्तियाँ ढेर सारी पूजा के लिए मिले और ख़ुद अपने उपयोग के लिए मिले। तो इतनी सारी तुलसी जी आप भी लगाइए। अब चलिए हम खाद और ऐसी कौन सी दवा डालें कि तुलसी जी हमें मिलती रहें, इनकी पत्तियाँ स्वस्थ। तो बंच में रखने से जो एक दूसरे का सपोर्ट मिलेगा तो ठंड कम लगेंगी। दूसरा, ये दीवार के सपोर्ट में रखा है, इधर भी दीवार के सहारे में। और अभी हम कपड़ा निकाल दिए हैं, दीपावली की साफ़ सफाई हो रही थी। और जैसे ही आज तुलसी जी की ये शाम को इनकी चौरी पुताई होगी, क्या है, पेंट वो हो जाता है, छूट जाता है। तो दोस्तों अब इसके ऊपर हम ग्रीन नेट लगा देंगे या कोई कोई भी आप कपड़ा लगा दें या कि कोई पॉलीथीन लगा दें, जो ये दिसंबर जनवरी की ठंड पड़ेगी फरवरी की, वो बिल्कुल ना पड़े, पत्ते इसी कारण गल जाते हैं, झड़ जाते हैं, तो पत्ते ना झड़े। वैसे कुछ पुराने पत्ते, ये प्रकृति का नियम है कि पुराने पत्ते झड़ते ही रहते हैं। मैंने आज साफ़ सफाई की है और इनके जो पत्ते हम मिट्टी में दबा देते हैं। तो दूस, दोस्तों दूसरा बात है कि जो पत्ते हैं इसी मिट्टी में दबा दें, खाद का काम करेंगे तो पुराने पत्ते झड़ेंगे लेकिन नए पत्ते बनते भी रहते हैं। ये ग्रोथ देखिए कितनी सुंदर इनकी ये नए नए पत्तियां निकलती हैं। जैसे ही हम इनको तोड़ लेते हैं वैसे ही ये घनी होती हैं और पत्तियां निकलती जाती हैं। और तुलसी दल जो है दोस्तों, इतवार को एकादशी द्वादशी को न तोड़े, पूर्णिमा अमावस्या का न तोड़े और ऐसे बंच करके तोड़े। इधर से मेरे हाथ में ये मिट्टी लगी है तो मैं अभी नहीं तोड़ रही हूँ। और मंजरी को ज़रूर तोड़े, मंजरी जो है तुलसी पत्र सहित तोड़े, तभी शुभ होता भगवान को चढ़ाने में। तो ये देखिए नई ग्रोथ है, तो हम पानी बहुत ज़्यादा ना दें। आज हमने ज़्यादा पानी इसलिए दिया है, सैटरडे है, कल संडे है, हम तुलसी जी को स्पर्श नहीं करेंगे तो इसलिए पानी नमी इनकी बनी रहे, इसलिए हमने दिया है। और दोस्तों छोटे से छोटे पॉट में हमारी तुलसी जी इस तरह लग जाती हैं। ये देखिए छोटे से छोटे ये करवा चौथ के कलसा है और कितनी सुंदर हमारी तुलसी जी बिल्कुल लगी हुई हैं। ये देखिए ये पूजा के और ये इसके, तो बहुत ही छोटे से पॉट में भी हमारी तुलसी जी लग जाती हैं। और बड़े-बड़े पॉट में तो कुछ कहना ही नहीं है, ये बड़े पॉट में भी लगी हैं। तो दोस्तों पानी का हमको ध्यान रखें और गोड़ा माह में दो बार ज़रूर करें। और पूरे धूप में ठंड आएगी, पूरे धूप में रखें, लेकिन थोड़ा दीवार के सपोर्ट से इनको ठंड कम लगेगी। और बंच में रखने से जो ये हवा चलेगी ना कोहरा वाली दिसंबर जनवरी, उससे ये बचत होगी। हम गर्मी में भी इस तरह रख देते हैं इनको। तो ये सारी केयर करें। अब चलिए खाद बताएं। तो दोस्तों ये हमारी है श्यामा तुलसी और ये हमारी है रामा तुलसी। तो रामा तुलसी ग्रीन होती हैं, ये दोनों पौधे रामा तुलसी के हैं और ये श्यामा तुलसी है। ये दोनों तुलसी वैसे तो पांच प्रकार की होती है, लेकिन पूजनी हमारी ये दो ही होती हैं। और जैसे ही हम इनको तोड़ते जाते हैं वैसे ही देखिए ये पत्तों का फुटाव नया नया होता है और हमारी घनी हो जाएंगी तुलसी। ये अभी की है और ये कुछ बिल्कुल घनी है, ये देखिए ज़्यादा। इसी तरह ये भी एक पौधा लगा है छोटे से, देखिए ये दो केजी के डालडे के डब्बे कट के ये डेढ़ लीटर के हुए और ये लगी हैं और ये जैसे तोड़ते हैं वैसे घनी हो गई। तो चलिए खाद बताते हैं। तो दोस्तों गोड़ा करके हमने ये खाद दिया था, बार बार नहीं देंगे।
ये सड़ी हुई गोबर की खाद सबसे बेस्ट होती है इनके लिए। बिल्कुल सड़ी हुई गोबर की खाद दें आप। जैसे ये पॉट है छोटा सा, तो गोड़ा करके चारों तरफ़ से अभी मैंने दिया, अभी पानी डाल दिया है, मिट्टी ज़्यादा गीली है क्योंकि कल सैटरडे है, नहीं देंगे। तो इतनी सी ये छोटे पॉट के लिए हमारी घर की बनी हुई, हमने अलग तरीके से इसको बनाया है, इसमें सभी पोषक तत्व हैं। ए, किसी भी फल वाले फूल वाले प्लांट में हम दे सकते हैं। तो इतना इसके लिए पर्याप्त है, माह में एक बार ज़रूर डाल दें। और दोस्तों साथ में नीम खली हो तो डाल दें, नहीं है नीम खली तो ये राख डाल दे, हवन की हमारी राख है, कोई भी राख लकड़ी कंडे की, तो इतनी आप ज़रूर माह में एक बार डाल दें या दो माह में डाल दें। बस तुलसी जी को ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है, हरी भरी होती रहती है, उसमें फल और फूल तो बनते नहीं हैं, फूल तो बनते हैं पर मंजरी हैं, ये बहुत शुभ फूल होते हैं। तो बहुत थोड़े से पानी केयर से ये प्रकृति का दिया हुआ पौधा है, पूजनी है, तो थोड़े साफ़ सफाई रखें, साफ़ सफाई से जल डालें और थोड़ा सा खाद दें तो वैसे ही हरी भरी रहती हैं। अगर हम सफाई नहीं रखते हैं, बहुत ही खाद और केयर करते हैं तो छुआछूत की वजह से तुलसी जी हमारी नाराज़ हो जाती हैं कि बिना नहाए हमको, हमें उन्हें छू दिए, चप्पल पहन के हम उन्हें छू दिए, उनके स्थान में हमने साफ़ सफाई नहीं करी, तो हम कितना भी केयर करेंगे तुलसी जी हमारी फलेंगी फूलेंगी नहीं। तो मेन हमको साफ़ सफाई का ध्यान देना है और थोड़ी सी खाद हम माह दो माह में दे दें और थोड़ा ठंडे से बचाव के लिए कपड़ा ढक दें, ऊपर लगा दें या कोई पॉलीथीन, डायरेक्ट कोहरा का असर ना पड़े तो स्वस्थ रहेंगी। तो चलिए काले कीट ना लगे उनके लिए हम फंगस बत, वो दवा बताते हैं। ज़्यादा पानी ना दें, पहली बात, ज़्यादा पानी की वजह से भी फंगस लगता है। दूसरा, इस राख को इतना सा एक चम्मच एक लीटर पानी में डाल के छान के उसके लिक्विड का पत्तों में स्प्रे करें। दूसरा हल्दी है, इसको भी एक टीस्पून, घर की अगर प्योर है तो एक टीस्पून उसमें पानी में घोलकर इस पे पत्तों में कर दें, मिट्टी में भी डाल दें, बहुत अच्छी खाद है और बहुत ही अच्छी फंगीसाइड हल्दी। दूसरा ये है फिटकरी, फिटकरी का इतना सा टुकड़ा एक लीटर, इतना एक लीटर पानी में डाल के लिक्विड बना के आप मिट्टी और पौधों में स्प्रे कर दें, ये भी खाद और फंगीसाइड है। तो राख और ये तीनों चीज़, हल्दी और फिटकरी, राख, वो खाद और फंगीसाइड है दोस्तों। और गोबर की खाद जो है और नीम खली हम बिल्कुल बेस्ट है इनकी खाद के लिए। आप सरसों की खली का भी लिक्विड डाल सकते हैं, साफ़ पानी में लिक्विड बनाकर आप डालें। पौधे में तो हम किसी भी प्रकार की डाल सकते हैं, फ्लावर प्लांट में या सब्जी वाले में, लेकिन तुलसी जी के लिए साफ़ पानी का उपयोग करें। तो इस तरह का हम केयर करेंगे दोस्तों तो हमारी तुलसी जी कभी मुरझाएँगी नहीं, कभी रोग नहीं लगेगा, कभी सूखेंगी नहीं, पुरानी से पुरानी तुलसी आपके गार्डन में बनी रहेंगी। तो दोस्तों तुलसी जी लगाइए, पूजा करिए और स्वास्थ्य लाभ लीजिए। और इनसे हवा भी बहुत शुद्ध होती है और नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है, सकारात्मक घर ऊर्जा घर में आती है। तो दोस्तों प्लीज़।
ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों, एक बार ही तुलसी आप लाएँगे मार्केट से या किसी के घर से, हमने कटिंग नहीं लगाया, ना कभी लगाने की कोशिश की, क्योंकि ये तुलसी जी का पौधा पूजनी है। ये जो मंजरी झड़ते रहते हैं, इनसे तुलसी जी हमारी तैयार होती हैं। मिट्टी में कहीं भी झड़ जाते हैं तो तैयार होती हैं। आपको अलग लगाना है तो चलिए हम बताते ये यही मंजरी, लेकिन जब पक जाए, अभी ये थोड़ी सी वो है, तो जब यही मंजरी थोड़ा हल्की पक जाए तो इनके बीज निकलते हैं। आप मिट्टी में स्प्रिंकल कर दीजिए। चलिए पके हुए बीज दिखा। ये दोस्तों ये पके हुए बीज है और ये बीज बिल्कुल पके हैं, लेकिन इनकी जो है मंजरी के जो बीज है वो झड़ गए। इनको आप बोएँगी तो नहीं काम करेंगे, क्योंकि ऑटोमेटिक ये देखिए खुल के जब ज़्यादा सूख जाते हैं, चटक जाते हैं, तो ये फ़ायदा नहीं करता, इनके बीज नहीं हैं। अभी ये मंजरी जैसे सूख गई है, अभी इसके बीज नहीं झड़े हैं, आप मिट्टी में स्प्रिंकल कर दीजिए और वो भी भुरभुरी मिट्टी में। 50 परसेंट नॉर्मल गार्डन सॉइल लीजिए, 30 परसेंट सड़ी हुई कोई भी गोबर की खाद किचन वेस्ट, 20 परसेंट सैंड लीजिए। फिर देखिए तुलसी जी का कमाल और सफाई रखिए। नमस्कार दोस्तों।